आप भी किसी न किसी की दुल्हन बनना चाहती होंगी। आज सौभाग्यशाली दुल्हन की पहचान बताई जाएगी। आपको पता चलेगा कि कौन सी दुल्हन लकी होती है और किस घर में लाने से बरकत होगी। साथ ही हर लड़की को आज खास बात बताऊंगी, अगर आपको लड़का देखने आए तो आपको कैसे बिहेव करना है वो जानेंगे। और अगर आप मांगलिक हैं तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, आज मांगलिक को ठीक करने के उपाय बताए जाएंगे, शादी जरूर होगी। आज का पहला महा उपाय जानने का वक्त हो गया है। क्या आपकी मनचाही शादी नहीं हो पा रही है? ऐसे में शुक्ल पक्ष के थर्सडे से शुरू कर कर विष्णु जी और माँ लक्ष्मी की मूर्ति या फोटो के आगे ओम लक्ष्मी नारायण नमः मंत्र का रोज तीन माला का जाप स्फटिक की माला से करें और कमाल देखें। क्या आप अपने लड़के की शादी के लिए लड़की देखने जा रहे हैं? क्या आपका बेटा अपना लाइफ पार्टनर चुनने वाला है? तो आपको ध्यान रखना है, घर को तोड़ना नहीं है, घर को जोड़ने वाली बहू लानी है। आपको ध्यान ये रखना है कि पति को गुलाम बनाकर रखने वाली बहू ना आए। अब सवाल ये उठता है कि ऐसे बहू की पहचान की कैसे जाएगी? तो चलिए मैं किस काम आऊंगी, आपको वो तरीका बता देती हूँ। आप सिर्फ लड़की की उंगलियां देखकर सब पता कर लेंगे। गोल और लंबी उंगलियां, अगर उंगलियां यहां से गोल हैं और लंबी उंगलियां हैं तो ऐसी महिलाएं बहुत सौभाग्यशाली होती हैं। यूं देखिएगा, टिप्स राउंड होने चाहिए, पॉइंटेड नहीं, राउंड और लंबी उंगलियां। ये अपनी शादी के बाद अपने पति के जीवन में बाहर लाती हैं। जिन महिलाओं की बिल्कुल चिकनी यानी कि सॉफ्ट और सीधी उंगलियां होती हैं और यहाँ पर गांठें नहीं दिखेंगी, ये बिल्कुल प्लेन प्लेन एरिया दिखेगा, सीधी उंगलियां होंगी, नॉट्स नहीं होंगी और सॉफ्ट बिल्कुल ऐसे जैसे बच्चे की होती हैं स्ट्रेट, इस तरह से उंगलियां होती हैं, जिनकी भी होती हैं, इनकी शादीशुदा लाइफ जो है, ये जो फीमेल्स हैं, इनकी शादीशुदा जिंदगी बहुत अच्छी होती है, लेकिन पति इनमें कोई ना कोई खूबी ढूंढ ही लेते हैं और इनके गुलाम बनकर रह जाते हैं। जिनकी उंगलियां छोटी होती हैं, ऐसी महिलाएं खर्चीले स्वभाव की होती हैं। भविष्य में अगर इनके खर्चे ना रोके गए तो घर में फाइनेंशियल प्रॉब्लम आती ही है। लड़की के हाथ, फिंगर्स अगर सॉफ्ट हैं, गोल हैं और उठे हुए हैं, तांबे जैसे रंग वाले नाखून हैं यानी कि रेडिश कॉम्प्लेक्शन है, तो ये मंगल के संकेत देते हैं। ऐसी लड़की मिल जाए फटाफट हाँ कर दीजिए। समुद्र शास्त्र में कन्याओं के पैरों को भी बहुत अहम माना गया है। जिस कन्या के पैरों के तलवे लाल, कोमल और चिकने होते हैं, वो देवी महालक्ष्मी जैसी सौभाग्यशाली होती है। ऐसी लड़की मिले तो हाँ बोलने में देर ना करें।
सामान्य से अधिक लंबी उंगलियां वाली लड़कियों पर सोच समझकर विश्वास करें। गृहस्थ जीवन ऐसी लड़कियों के साथ बसाने से बचना चाहिए क्योंकि ये बहुत कैलकुलेटिव होती हैं। कोमल और आपस में सटी हुई उंगलियां अगर हो, जैसे आप बातचीत करें और उंगलियां सटी हुई दिखे, तो ऐसी लड़कियों में गुण बहुत होते हैं। ऐसी लड़कियां आपके घर आएंगी तो आपकी तरक्की जरूर होगी। मैं जैसे हमेशा कहती हूँ, जो कह रही हूँ वो जेनेरिक होता है, इसीलिए बाकी चीजें भी देखनी चाहिए। लेकिन बहू चुनने से पहले आप ये लक्षण जरूर देख लें और जल्दी किसी दिन में बढ़िया दूल्हे के बारे में भी बताऊंगी। शो देखते रहिए। अरे बेबी, इतना शर्मा क्यों रही हो?
शर्माऊं क्यों ना Family Guru, आज मुझे वो देखने आ रहे हैं।
कौन वो?
वो जिनका मुझे बेसब्री से इंतजार है, जिनसे मेरी शादी फिक्स होने वाली है।
अरे इतना शर्मा क्यों रही हो? शर्माने से आपका रिश्ता तय या पक्का नहीं होगा। रिश्ता पक्का करने के लिए आपको लड़के से मिलने के समय जब आप मिलते हैं तो कुछ बातों का ध्यान रखना होगा।
अच्छा, और वो क्या है Family Guru? प्लीज मुझे और उन सभी लड़कियों को बता दीजिए जिनका रिश्ता तय होने वाला है।
देखिए, जब आप लड़के से मिलें तो आपको कुछ चीजों का बहुत ध्यान रखना है। एक, ये लड़का आपसे शादी के लिए मिल रहा है, जॉब इंटरव्यू या दोस्ती के लिए ही, और ऐसे में जब मिलना होगा तो आप यूजुअली फैमिली के सामने होंगे। जब फैमिली के सामने हो तो आंखों में आंखें मिलाकर ज्यादा देर के लिए बात ना करें, बस देखा और झुका ली, देखा और झुका ली। ज्यादा आई कांटेक्ट करेंगे तो आप डर ज्यादा क्रिएट कर देंगे बजाय प्यार के। तो इसलिए थोड़ा शर्माना इनिशियल स्टेज में जरूरी है। आपको नहीं भी शर्म आती तो कुछ देर के लिए तो प्लीज कर ही लीजिए। दूसरी चीज, आपकी जो ड्रेस हो वो एलिगेंट होनी चाहिए। अट्रैक्शन और एलिगेंस इसका कॉम्बिनेशन हो। कई लोग सूट्स में मिलते हैं, कुछ लोग आजकल जीन्स में मिलते हैं, डिपेंड करता है। लेकिन आपको देखना है कि आपकी बॉडी की असेट क्या है। अगर आपकी थाइज, आपकी लोअर बॉडी हैवी है तो आप किसी फ्लोई ड्रेस या सूट में मिलिए। अगर आपकी अपर बॉडी हैवी है तो आपको किसी लूज आउटफिट में, जैसे शर्ट में, इस तरीके से मिलना चाहिए। अपनी बॉडी को इन्हांस किस ड्रेस में करना है इस हिसाब से मिलिए। तीसरी जरूरी चीज जो आपको ध्यान में देखनी है वो ये कि सबसे ज्यादा आपके हाथों पर और आपके रिएक्शंस पर लोगों का ध्यान होगा। हाथ बहुत ज्यादा चलाकर बात नहीं कीजिए। जो लोग ज्यादा हाथ चलाकर बात करते हैं, क्योंकि सामने वाला एक नहीं दो नहीं हो सकता, तीन चार पांच लोग आपको एनालाइज ही कर रहे हों, इसलिए उनकी पांच बुद्धि आपकी एक बुद्धि से ज्यादा तेज चलेगी। जो लोग हाथ ज्यादा हिलाकर बात करते हैं वो बहुत एक्सप्रेसिव होते हैं, और यकीन मानिए अरेंज मैरिज में किसी को एक्सप्रेसिव बहू नहीं चाहिए होती, सबको शांत और सोबर बहू चाहिए होती है। तो अपने हाथों को थोड़ा रेस्ट, थोड़ा पीस दीजिए। दूसरी चीज, जब आप बात करें तो आपकी आवाज की वॉल्यूम थोड़ी स्लो हो, और जब आप बात करें तो आपको एक चीज और देखनी है कि खाने में सबसे पहले जब चीजें सर्व हो या आप खुद करें या कोई और भी सर्व करे, अगर किसी रेस्टोरेंट में मीटिंग है, जब तक आपके बड़े खाना शुरू ना कर दें, ये ना हो कि आपने उठाया और खाना शुरू कर दिया। कुछ एटिकेट्स जीवन भर उनके फर्स्ट इंप्रेशन का हिस्सा रहेंगे, इसलिए इन्हें बना कर रखिए।
Thank you family guru. अब तो जब मेरी उनसे मुलाकात होगी तो रिश्ता पक्का ही होगा और साथ ही आपने उन लड़कियों की भी हेल्प की है जिनका रिश्ता जल्द ही तय होने वाला है। Thank you very much family guru.
मुझे कई मेल आते हैं जिसमें मांगलिक होने की वजह से लड़का लड़की की शादी नहीं हो रही है। चलिए आज आपको वो महा उपाय बताती हूँ जिससे ये समस्या दूर हो जाएगी। मांगलिक लोगों को और जिन लोगों की कुंडली में मंगल अशुभ फल दे रहा है, उन्हें मंगल यंत्र की स्थापना करने से रोजाना विधि के साथ उसकी पूजा करनी चाहिए। मंगल यंत्र होता क्या है? आपकी स्क्रीन पर इस वक्त मंगल यंत्र की फोटो दिखाई दे रही होगी। आपको मंगल यंत्र की स्थापना के बाद रोज इसके सामने बैठकर जो मैं मंत्र बताने जा रही हूँ उसका जाप करना है। मंत्र धीरे धीरे बोल रही हूँ, नोट कर लीजिए। चलिए अब शुरू करते हैं। ओम मंगलाय नमः, ओम भूमिपुत्राय नमः, ओम ऋण हंत्राय नमः, ओम धन प्रदाय नमः, ओम स्थिरासनाय नमः, ओम महाकामाय नमः। मंगल के उपाय तो करें ही, साथ साथ भगवान शिव की स्तुति करें। जो आपने मूंगी को धारण किया है उसके साथ साथ आप गेहूं मसूर दाल, गेहूं मसूर की दाल, तांबा, सोना, लाल फूल आदि का दान करें। इतना सब कुछ करने के बाद आप अपने घर के पास कोई अच्छा पुरोहित हो, उन्हें अपनी कुंडली दिखाएं, उनसे सलाह लीजिए, कोई ना कोई रास्ता जरूर निकल आएगा, आपकी शादी जरूर होगी। और हाँ, बहुत ही जल्द मैं मंगली लड़के लड़कियों पर पूरा शो करूंगी, बस कुछ दिनों के अंदर, इसलिए शो देखते रहिए। जानते हैं क्या है आज का दूसरा महा उपाय? क्या आपकी बीमारी से लगातार परेशान रहते हैं आप? डॉक्टर को दिखाने के साथ साथ आप सोते समय अपना सिरहाना ईस्ट की ओर रखें। अपने सोने के कमरे में एक कटोरी में सेंधा नमक के कुछ टुकड़े भी रखें, आपकी हेल्थ ठीक रहने लगेगी। अब दुल्हन की ब्यूटी की बात, मैं रोज हर लड़की को सुंदर बनाने वाली टिप दे रही हूँ। इस खास सीरीज में शादी तय होने से लेकर वेडिंग नाइट तक हर फंक्शन में लड़की को कैसे रेडी होना है वो आपको रोज बता रहे हैं। आज देखते हैं किसका नंबर है।
Family guru, आज मैं दर्शकों को शादी के तीसरे फंक्शन यानी कि संगीत के मौके पर खूबसूरत दिखने के लिए स्पेशल मेकअप बताऊंगी, जिसे फॉलो करके दुल्हन संगीत के मौके पर और भी ज्यादा खूबसूरत लगेगी।
तो अभी तक आपने देखा कि वेडिंग सीरीज़ के अंदर अलग अलग फंक्शंस होते हैं। उस दौरान हमने देखा कि जब आप रोके के लिए तैयार हो रहे हैं तो कैसी लुक होनी चाहिए। उसके बाद अगर आप रिंग सेरेमनी के लिए तैयार हो रहे हैं तो किस तरह का फ्यूजन प्रिंसेस लुक आप कैरी कर सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे कि जो ट्रेडिशनल फंक्शंस होते हैं, It may be a सगन का function, it may be a गोद टीका का function, it may be a संगीत का फंक्शन, वो सारे फंक्शन जो कि इंडियनाइज्ड होते हैं, सगन के आ, कहते हैं ना जहाँ पर एक भारतीयता की खुशबू का होना बहुत सुंदर लगता है, अच्छा लगता है। तो ऐसे ही फंक्शन के बारे में आज हम बात करेंगे। तो जो अब हम लुक क्रिएट करने वाले हैं, it more of more of a traditional look, it more of a sangeet और अ सगन काइंड ऑफ लुक। तो बहुत ही ट्रेडिशनल और बहुत ही ज़्यादा कहते हैं रंगों से भरी हुई ये लुक है। तो इसके लिए जो हम मेकअप यूज़ कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा जो इस लुक के लिए ज़रूरी रहता है वो होते हैं ज्वेलरी पैटर्न। आपकी जो ज्वेलरी पैटर्न है, it should be really traditional, antique and a little over the top. Like बहुत ज़्यादा सोबर नहीं होना चाहिए, जैसे कि हमने इनकी लुक में जो प्ले किया है, it's with this elaborate टीका। जैसे अगर आप देखते हैं तो this is a oversized टीका, इसके अंदर जो इवन पोल्की का भी काम है, एंटीक लुक में है, पर्ल्स के साथ काम है। तो ओवरऑल पूरी की पूरी लुक के अंदर टीका ही इस समय हाईलाइट पार्ट है। इसके साथ जो मेकअप के साथ हमने जो प्ले किया है, it's very subtle base, जो बिल्कुल इनके कॉम्प्लेक्शन के साथ मर्ज बेस है। इनका जो फेस कट है उसके हिसाब से थोड़ा सा यहाँ पे हमने शार्प एंगल फेस के ऊपर दिया हुआ है, ताकि जो फेस के ऊपर जो फोटोग्राफ्स आती हैं, क्लोजअप्स आते हैं या जब आप सेल्फी खींचते हैं, तो this kind of a makeup is very very selfie friendly makeup, जहाँ पे हम फेस के ऊपर कंटोरिंग शार्प देते हैं। आईज का जो मेकअप दिया है, that's very much important. Eyes पर आपने जो अभी हमने आईज के ऊपर जो लुक दिया है, एज you can see कि हमारे जो अर्लियर लुक्स थे उसके अंदर बहुत ही हमने मेटालिक में या मैट में या सॉफ्ट शिमर्स के अंदर लुक रखी है। पर जब हमने यहाँ पर ट्रेडिशनल लुक देना है उस समय आईज के ऊपर I am using, basically I have used glitters. Eyes के ऊपर जो ग्लिटर और शिमर में फ़र्क ये होता है कि जो ग्लिटर होता है that's more of like pasted. अगर आप देखते हैं इसका जो ग्रैनुअल है काफ़ी थिक है, तो इसमें तीन जो उनकी ड्रेस के कलर्स हैं, जिसके अंदर गोल्ड भी है, जिसके अंदर ये डार्क मजेंटा कलर भी है और थोड़ा सा स्मोकी का शेड लेते हुए एक्सटेंडेड आई लाइनर्स का लुक दिया हुआ है। तो जब भी आपका फंक्शन ऐसा होता है जिसके अंदर आपको थोड़ा ड्रामेटिक करेक्टर का लुक कैरी करने में ईजी है, तो you can use false eye lashes. It's very easy to carry and it gives an instant change to your face. तो जब ओवरऑल फेस के ऊपर इस समय सबसे जो ब्लिंगी चीज़ है आई मेकअप और टीके को हाईलाइट किया हुआ है। लिपस्टिक के ऊपर we have kept a very natural colour with a sheer gloss. Overall like very subtle makeup but eyes are highlighted. और जो मेन चीज़ है आपका हेयर स्टाइल। हेयर स्टाइल के अंदर हमने पहले देखा कि किस तरह से आप प्रिंसेस लुक कैरी कर सकते हैं, किस तरह से आप साइड कर्ल्स कैरी कर सकते हैं, but this is something which is very much dramatic. Like overall front के ऊपर हमने वेव्स लिया है, वेव्स के साथ ही यहाँ पे साइड कैस्केडिंग लुक लेते हुए नीचे एक्सटेंशन का यूज़ किया हुआ है। इस समय हम एक्सटेंशन भी यूज़ कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो आप ब्रेड का यूज़ भी कर सकते हैं, आप चोटी का अलग अलग तरह के पैटर्न में भी यूज़ कर सकते हैं। तो ओवरऑल सिर्फ मेकअप ही नहीं, आपका हेयर स्टाइलिंग, आपका ज्वेलरी, आपका ड्रेसिंग पैटर्न, आपके इवन कलर कॉम्बिनेशंस। कोशिश कीजिए कि हर फंक्शन के लिए आप अलग-अलग कलर पिक कर पाएँ, अलग-अलग पैलेट पिक कर पाएँ। उसके हिसाब से आपके मेकअप और आपके हेयर स्टाइलिंग और लुक्स को क्रिएट करने में काफ़ी अच्छी वेरिएशन बन जाती है। ओवरऑल ड्रेसअप को ध्यान रखते हुए जैसे इनके दुपट्टे को ड्रेप किया है, और ये जो हमारा वन एंड फ्री है, अगर हो, हो सके तो इसको आप क्रिएटिवली टाई अप कर सकते हैं। अगर आप काफ़ी मोटे हैं या आपको लगता है कि आपने इस समय पुट ऑन कर लिया है तो आप इसको साइड से टाई अप करके इस तरह से आप अपना साइड फ्लैप्स को कवर कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि नहीं आपको डांस करना है, थोड़ा फ्लेयर चाहिए, थोड़ी लुक चाहिए डिफरेंटली, तो आप अपने दुपट्टे को ऐसे हैंड टक भी दे सकते हैं। हैंड टक देने से काफ़ी फेमिनिन लुक आता है, फ्लोइंग लुक आता है। अगर आपको लगता है नहीं वहाँ पर आपको हो सकता है सिर ढकना पड़ जाए, तो इसके हिसाब से आप पीछे भी मार्जिन, इसको पीछे की तरफ से टक करके आप हेड मार्जिन छोड़ सकते हैं कि हल्का सा बीच में कभी टक करना पड़ जाता है तो उस समय आपके पास ऑप्शन रहना चाहिए। तो इस तरह से अलग-अलग टाई अप्स तरीके होते हैं जो कि आप अपने लहंगे के साथ प्ले कर सकते हैं। तो ओवरऑल लुक की वैरायटी के लिए makeup, hair styling, draping patterns, even आपके नेल आर्ट में, आपके टैटूज़ के अंदर there are so many options to play with. तो इस तरह से अलग-अलग वैरायटीज़ की लुक्स को ट्राई कीजिए और बहुत खूबसूरत लगी अपने सारे फंक्शंस पे। Enjoy your wedding functions all through.
आप जानते हैं क्या है आज का तीसरा महा उपाय? क्या बना बनाया काम बिगड़ जाता है? ऐसे में हर ट्यूसडे को हनुमान जी के चरणों में बूंदी चढ़ाकर उसी प्रसाद को मंदिर के बाहर गरीबों में बांट दें। दुल्हन की बात हो और ड्रेसेस ना दिखाऊं, ऐसा कभी होता है क्या? तो चलिए आज भी दुल्हन बनने जा रही लड़कियों की शॉपिंग कराने बेबी आ गई हैं।
Family Guru, हर कोई चाहता है कि अपनी शादी वाले दिन वो सबसे सुंदर दिखे और उसकी खूबसूरती में चार चांद लगाती है शादी की ड्रेस। और यही वजह है कि आज मैं दर्शकों को दुल्हन की ड्रेस की शॉपिंग करवाने वाली हूँ। कितनी सुंदर दिख सकती हैं हमारी दुल्हन, आइए देखते हैं।
तो आज हम आप पहुँचे हैं ब्राइडल शॉपिंग करने के लिए और आज हम आपको बताने वाले हैं कि किस तरह के आउटफिट आप कैरी कर सकते हैं, क्या कुछ ट्रेंड में है और कैसे आप उसको अलग-अलग तरह से कैरी कर सकते हैं। ये बात करने के लिए मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं the very famous fashion designer Raj Arora. Raj ji, welcome to India News.
Hello.
यहाँ पर हम अलग-अलग ब्राइडल लुक की बात कर रहे हैं। अ, मैं बहुत सारे पीसेस देख रही हूँ। अ, अगर इसकी बात करें, क्योंकि अ, पहले ये होता था कि ब्राइडल मतलब एक ट्रेडिशनल एक आउटफिट ही होता था, लेकिन अब कॉन्टेम्प्रेरी लुक लुक्स आ गए हैं और बहुत अलग-अलग स्टाइलिंग भी आ गई है। तो इस गाउन के बारे में बताइए, क्या कुछ है ये?
बेसिकली गाउन्स को हमने जो बनाया है वो इस पर्पस से हमने बनाया है कि लोग आजकल जब से ये डेस्टिनेशन वेडिंग शुरू हुई है तब से ब्राइड ज़रूरी नहीं है कि उसको ब्राइडल लहंगा ही पहनना है, तो उसके लिए they wants little heavy also.
They wants little heavy also and they want style also, कि वो टिपिकल ब्राइडल ना लगे।
जी।
इसलिए इसके अंदर हमने पूरी एम्ब्रॉयडरी भी, इसके अंदर आप देखें कहीं भी अभी आपको फैब्रिक नज़र नहीं आ रहा है। This is all heavy embellishments, रेशम एंड जरी वर्क के साथ में, and there is very stylish gown कि जो ब्राइड अच्छे से इसको कैरी भी कर सकती है और एंजॉय भी कर सकती है।
कुछ और पीसेस भी हैं यहाँ पे। आ, ये एक मैं पीस देख रही हूँ, बहुत खूबसूरत गाउन है, इसके बारे में बताइए।
बेसिकली ये हमने जो गाउन बनाया है that is very elegant embroidery and very stylish and very, you just see the work, this is very elegant work and very subtle कि कोई भी अगर लड़की इसको पहनेगी तो she look like कि इसके अंदर अगर आप देख रहे हैं इसका फ्लेयर देख रहे हैं आप, तो उसका कलर भी और एम्ब्रॉयडरी भी दोनों मर्ज कर रहे हैं इसके अंदर।
हम्म। जी।
And it's a different flare कि फ्लेयर भी डिफरेंट है, इसके अंदर बैक ट्रेल है।
जी।
Look at this, this is like ये अपनी रिसेप्शन के लिए भी यूज कर सकती हैं।
थोड़ा सा अगर इस, क्योंकि जब भी हम बात करते हैं गाउन्स की तो बहुत सारे स्टाइल्स उसमें हमें देखने को मिल जाते हैं, लेकिन लहंगा हमेशा से एक ऐसा आउटफिट है जो इन रहता है। इस लहंगे के बारे में बताइए, ये क्या कुछ खास है और इसमें कितनी कितनी वैरायटी हमें यहाँ पे मिल जाएगी?
बेसिकली इस लहंगे के अंदर खास बात ये है कि एक तो ये बिल्कुल टिपिकल ब्राइडल लहंगा नहीं है, ब्राइडल कलर है, ब्राइडल लहंगा है and it's more over contemporary and very nice embroidery. You just see, आप देख रहे हैं इसके अंदर कि कोई एक लाइक uh, ऐसा नहीं है कि अगर आप इसको ब्राइड पहन करके आ रही है तो उसको एक
जी। एक एक
कि उसको एक लुक आ रही है कि हाँ कि उसने वो एक सदियों से जो चला आ रहा है वैसा कुछ पहना हुआ है।
और साथ ही साथ अगर इसके फैब्रिक की बात करें तो ये वेलवेट है, तो वेलवेट के साथ एक परसेप्शन है राज जी की आ, बहुत ज़्यादा इसमें गर्मी लगती है, क्या ऐसा भी कुछ है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है इसके अंदर, because of कि आजकल फैब्रिक इतने चेंज है। This is micro velvet and इसके अंदर गर्मी बिल्कुल नहीं लगती है। Very soft and very skinny fabric है ये।
कुछ और आउटफिट्स भी हैं वो आपको बताते हैं। ये एक बहुत प्रिटी लहंगा आ, मुझे देखने को मिल रहा है, इसके बारे में बताइए।
इसके अंदर भी वी हैव ये वाला भी ब्राइडल के लिए ये है। Again this is mixture of fabric and mixture of embroidery कि इसके अंदर तीन तरह के फैब्रिक यूज़ किए गए हैं और एम्ब्रॉयडरीज भी इसमें डिफरेंट डिफरेंट एम्ब्रॉयडरीज हैं। और ये भी एक ब्राइड के लिए थोड़ा सा डिफरेंट लुक है कि उसके अंदर टिपिकल ब्राइडल लुक नहीं दे रहा है कि जो आपको देख करके लगेगी एक कि प्रॉपर ब्राइडल है।
जी।
तो ये भी आप अगर उसमें सगन पे भी अपना पहनना चाहें कोई लड़की वो भी पहन सकती हैं।
और ख़ासतौर पे इसके बाजुओं की बात करें तो बाजुओं पे भी बहुत हैवी काम यहाँ पर किया गया है।
और
हम देख रहे हैं कि पूरा जो बाजू है उसको पूरी तरह से हैवी रखा गया है।
जी, तो वो उसके अंदर हमारा फोकस ये रहता है कि उनको हैवी भी लगे और एलिगेंट भी लगे। इट्स नॉट कि कि सिर्फ हैवी की एक लुक आ रही है।
यानी कि बहुत सारे अलग-अलग आउटफिट्स हैं और ध्यान रखिए अब वो ट्रेडिशनल लहंगे के अलावा अगर आप चाहते हैं कि कुछ कॉन्टेम्प्रेरी और थोड़ा सा ट्रेंडी लुक, थोड़ा सा एक चेंज आप अपना देना चाहें अगर ब्राइडल लुक में, तो आप इस तरह के गाउन्स ऑप्ट कर सकते हैं। अगर आप गाउन्स ले रहे हैं तो आप ध्यान रखिए कि फ्लेयर लुक और लेयर लुक बहुत ज़्यादा इन है, तो आप उस तरह के गाउन्स भी ऑप्ट कर सकते हैं। और लहंगे में भी वेलवेट भी इन है, आप चाहें तो वेलवेट भी आप पहन सकते हैं। और बहुत ज़्यादा अगर आप ट्रेडिशनल लहंगे वाला लुक नहीं चाहते हैं, बहुत हैवी अगर आप दुपट्टा नहीं लेना चाहते हैं, तो एक सटल सा दुपट्टा लीजिए और अपने इस वेरी स्पेशल मोमेंट को और ज़्यादा स्पेशल बनाइए।
अब एस्ट्रो स्पेशल का वक्त हो गया है। जब सारी बात दुल्हन बनाने वाली हो रही है तो जाहिर है आज मेरा एस्ट्रो स्पेशल भी दुल्हन से जुड़ा होगा। देखिए, जब शादी हो रही हो या शादी के माहौल में आपका जुपिटर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जुपिटर यानी कि आपका बृहस्पति, आपकी कुंडली का बृहस्पति। ये जो बृहस्पति है आपकी प्रेस्टीज को बढ़ाता है। जितनी आपकी प्रेस्टीज बढ़ेगी उतना ही आपके ससुराल में, चाहे लड़का हो या लड़की, आपका नाम बढ़ेगा। अब ये जुपिटर बढ़ाया क्यों जाए और कैसे? इसलिए बढ़ाया जाए ताकि आपके जाने से पहले आपका ऑरा क्रिएट हो जाए। इसीलिए हमारे यहाँ पर सिस्टम था कि लड़की को 40 दिनों तक उपटन किया जाता था। उपटन में हल्दी का प्रयोग किया जाता था। जब सिर से पैर तक आपकी बॉडी पर डेली हल्दी लगती है, इससे आपका जुपिटर कई गुना स्ट्रांग हो जाता है। आपका ऑरा, आपका मान, आपका सम्मान, आपका यश, आपका फेम, आपकी प्रॉस्पेरिटी सब कुछ बढ़ने लग जाता है। बट आजकल तो चीजें बदल गई हैं। लोग जाते हैं पार्लर में पैकेजेस लेते हैं, कोई उपटन नहीं कराता। इस तरह की बेवकूफी ना कीजिए। आपको किसी भी फॉर्म में डेली सिर से पैर तक अपनी बॉडी पर हल्दी जरूर लगानी है शादी से 40 दिन पहले। अगर आप ये काम शुरू कर देते हैं तो आपका जुपिटर स्ट्रांग होगा। जितना बृहस्पति स्ट्रांग होगा उतने ही शादी के बाद सुख और यश को आप भोगेंगी। बात करते हैं आज के चौथे महा उपाय की। क्या आपकी परेशानी ये है कि आपको जॉब नहीं मिल रही है? ऐसे में क्या करना है सुनिए। किसी जरूरतमंद को दूध दान करें। ध्यान रखिए, दूध वेस्ट बिल्कुल नहीं करना है, किसी जरूरतमंद को दान करना है। फेसबुक पर हमारी दर्शक सुमन कुमारी ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। ये जानना ये चाहते हैं कि संतान प्राप्ति के उपाय क्या हैं। देखिए, साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि संतान प्राप्ति के लिए आपको मेडिकल हेल्प जरूर लेनी चाहिए। इसके अलावा जो बहुत कारगर चीज मैंने देखी है वो भी साइंटिफिक है। कई बार हमारे बचपन में माइंड ब्लॉकेजेस में प्रोग्रामिंग इस तरह से हो जाती है कि हमें बच्चों को संभालना, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना नहीं पसंद होता।
वो बुद्धि में हमारी जाकर चीज़ जड़ हो जाती है और हमारी बॉडी बुद्धि का ही एक्सटेंशन है। इसके लिए अगर आप किसी तरीके से पास्ट लाइफ रिग्रेशन करा सकते हैं, माइंड प्रोग्रामिंग करा सकते हैं, क्लेंजिंग करा सकते हैं, हिप्नोथेरेपी करा सकते हैं, इस तरह की कोई भी चीज़ अगर आप करा सकते हैं, संभव हो, आपके एरिया में मौजूद हो, तो ज़रूर कराएं। ये बहुत अच्छे रिजल्ट्स देती है, जो मेरा अपना अनुभव है। बात करते हैं आज के आखिरी और पांचवें महा उपाय की। क्या आपका प्रमोशन नहीं हो रहा है? ऐसे में गुरुवार को किसी मंदिर में पीली चीज जैसे खाने पीने की चीज, फल, कपड़े, इनका दान जरूर करें। अब कल के एजेंडा को जान लीजिए। मुझसे बहुत से दर्शक सरकारी नौकरी कैसे मिले इस पर सवाल करते हैं। कल इसी पर बात होगी। आपको सरकारी नौकरी कैसे मिलेगी, आपका करियर सातवें आसमान पर पहुंचेगा, आपको कल बताएंगे। अभी चलती हूँ, बाय बाय, टेक केयर।